बचपन से ही एक सरकारी घर में जब आप पैदा होते हैं तो आपको बार बार रहता है कि officer बनना है, officer बनना है। तो मेरा एग्जाम प्रीलिम्स क्रैक हो गया, मेंस के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं था, कोशिश की पढ़ने की लेकिन नहीं क्रैक हुआ, बहुत शर्मिंदगी फील हो रही है। लेकिन कुछ पता लगा कि अगर एक स्पेसिफिक तरह से तैयारी की जाए तो आप अच्छा कर सकते हैं। तो लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मुझे और समझ आई, वो है कोचिंग सेंटर्स कैसे काम करते हैं, उसके बारे में बात समझ आई। मुझे लगा कुछ अलग करते हैं एंड दोस्तों वहां पर हमने शुरुआत करी एक ऐसी जर्नी की, नाम था जिसका 2017 में एक ऐसी घटना घटी, मेरे पूरा करियर बदल गया। मैं पढ़ा रहा था कोचिंग सेंटर्स में, अच्छे पैसे मिलते हैं कोचिंग सेंटर में पढ़ाते हो आप तो। एंड पर्टिकुलरली वहां पर एक फार्मर फैमिली आती है, वो फार्मर फैमिली आती है और एक फादर और एक सन है। वो सन चाह रहा है वहां पे पढ़ना कोचिंग सेंटर में, डेढ़ लाख रुपया फीस है। UPSC की कोचिंग थोड़ी महंगी होती है दोस्तों, तो डेढ़ लाख रुपया फादर अफोर्ड नहीं कर सकते। और वहां पे बेटा अटक गया, बेटा पापा मुझे तो ये कोचिंग चाहिए ही चाहिए, मुझे पढ़ना है यहाँ पर। तो पापा कह रहे हैं कि आप कुछ भी कर लीजिए, मेरे पास पैसा नहीं है इतना। तो बेटा सजेस्ट करता है पापा जमीन बेच दो। तो जमीन बेच दो, वहां पर पापा और बेटे की लड़ाई शुरू हो जाती है। एंड मुझे लग रहा है कि मैं पूरे जीवन भर क्लास में इक्वालिटी इनइक्वालिटी पढ़ाता आया और मेरे सामने ये पूरे कॉन्सेप्ट की हत्या हो रही है। एक स्टूडेंट जो डेढ़ लाख रुपया अफोर्ड नहीं कर सकता, क्या वो क्लासेस में नहीं बैठेगा, वो IAS officer नहीं बनेगा? मुझे तो बिल्कुल डिस्कनेक्ट फील हुआ जो मैं पढ़ता आया हूँ एंड जो मैं पढ़ाता आया हूँ। तो दोस्तों इसके कारण मैंने एक चीज शुरुआत करी, मुझे लगा कि अब वक्त आ गया कुछ अलग किया जाए। टेक्नोलॉजी बूम पर थी, इंटरनेट सब तरफ फैल रहा था, तो हमें लगा कि इसको यूज करते हैं। Archimedes says give me a lever long enough and I can move the world. तो मुझे लगा कि हमारे पास लिवर भी है, हमारे पास टेक्नोलॉजी का लिवर है, बहुत लंबा लिवर है एंड हम दुनिया हिला सकते हैं। तो जोश था बहुत और जोश था और सभी कोचिंग सेंटर को छोड़कर हम चल पड़े। कुछ दोस्त, कुछ लाइक माइंडेड वहां पर जो हमारे साथ, जो साथ में टीचर्स भी थे, एंड हमने शुरू किया एक ऐसा सफर जिसने आने वाले वक्त में सौ से ज्यादा बच्चों को गांव से, बात ध्यान देने वाली है कि गांव से, ग्रास रूट से, भोपाल से रैंक पांच, उसके बाद इंदौर से रैंक टू, ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स निकलने शुरू हुए। एंड सबसे ज्यादा इसकी जो बेनिफिशरीज थी वो थी लड़कियां। कौन दोस्तों? UPSC IAS का रिजल्ट की बात कर रहा हूं मैं। एंड UPSC IAS के रिजल्ट में sleepy classes पिछले पांच सालों से अब इतने ज्यादा रिजल्ट्स निकाल चुका है। मैं आपको चाहता हूं बताना कि not only in UPSC but also in state civil services we have our students जो सिंगल डिजिट रैंक होल्डर्स हैं। तो ये हुआ कैसे शुरू? हेलो दोस्तों, मैं हूं Shekhar Dutt. आपने शायद मुझे YouTube पर sleepy classes चैनल पर देखा होगा। बहुत से बच्चे मुझे स्लीपी सर के नाम से भी जानते हैं। मैं वहां पढ़ाता हूं sociology. तो दोस्तों ये सफर शुरू हुआ था Chandigarh के साथ। Chandigarh, वैसे आपने नाम तो सुना होगा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है नॉर्थ इंडिया का। वहां पर एजुकेशन को बहुत एम्फेसाइज किया जाता है। मेरे दोनों पेरेंट्स भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे एंड मैंने गवर्नमेंट सिस्टम को बहुत ढंग से यूज किया है। मेरे दोनों पेरेंट्स ने मुझे बचपन से ही सरकारी स्कूल में डाला, बढ़िया स्कूल है Chandigarh के सरकारी स्कूल। उसके बाद मैं एक सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज में गया, अच्छी पढ़ाई हुई वहां पर। एंड इस पूरे सिस्टम में मैंने गवर्नमेंट लाइब्रेरीज को भी बहुत ढंग से यूज किया। तो मैं बचपन से ही दादाजी के साथ लाइब्रेरी जाया करता था और लाइब्रेरी की आइल्स में घूमते रहना, वहां पर ऐसा नहीं ऐसा कि I did not really start reading, तो वहां पर लेकिन कंफर्ट लेवल डेवलप हो गया बुक्स के साथ। तो एक गवर्नमेंट फैमिली में जब आप पैदा होते हैं, जब गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं आपके पेरेंट्स, तो एक एस्पिरेशन रहती है बच्चे अच्छे पढ़ लिख जाएं, एजुकेशन एजुकेशन डेस्टिनीज चेंज करती हैं, ऐसा विश्वास है। तो इसी के कारण आगे बढ़ते बढ़ते मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में भी एडमिशन ली। अच्छा इंजीनियरिंग कॉलेज है पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ में, वहां पर भी एस्पिरेशंस और डेवलप हो गई, दुनिया के बारे में और पता लगना शुरू हो गया एंड एमबीए किया। एमबीए के बाद वहां पर सीएफए भी शुरू कर दिया। सीएफए नामक एक जो एक अमेरिकन एक डिग्री रहती है, तो उसको भी मैंने शुरुआत कर दी। तो अब यहां पर यहां पर अब जिंदगी थोड़ा बदलाव लेती है। जॉब शुरू हुई, जॉब में इतना मजा नहीं आ रहा एंड लग रहा है कि पढ़ाई से दूर हो गए, पढ़ाई कैसे रिज्यूम करें, तो कोचिंग शुरू करी, बच्चों को पढ़ाना शुरू किया, एप्टीट्यूड पढ़ाना शुरू किया, कैट में परसेंटाइल भी अच्छा था और पढ़ाने के में मजा भी आना शुरू हो गया। बच्चों को बात समझ आ रही थी। ऐसे बच्चों से मुलाकात हुई जिनको मैथ से बहुत डर लगता था और लगता था कि अरे मैथ्स इतनी भयंकर चीज, सिंपल सिंपल से कुछ बातें बताओ, बहुत मुश्किल मुश्किल सी जब चीजें बता दी जाती हैं बच्चे डर जाते हैं। तो इसीलिए बिल्कुल अगर शुरुआत से लेवल रेज किया जाए बच्चे कंफर्टेबल हो जाते हैं एंड यूजुअली आपके साथ साथ चलते हैं। तो रिजल्ट्स अच्छे आने शुरू हुए, बच्चे आईआईएम पहुंच गए, खुद तो आईआईएम नहीं पहुंच पाया था, बच्चे पहुंचना शुरू हो गए, सेटिस्फैक्शन फील हो रही है। तो उसके बाद सी सैट सी सैट नामक एक एग्जाम इंट्रोड्यूस किया गया UPSC में। उन्होंने कहा कि एप्टीट्यूड लेकर आते हैं UPSC में, तो एप्टीट्यूड लेकर आए, टीचर्स की रिक्वायरमेंट है, तो जो कैट पढ़ा रहे हैं टीचर्स, उन्हीं टीचर्स को कहा गया चलिए आप सी सैट पढ़ा दीजिए। सी सैट में UPSC से रिबन कट गया। तो गवर्नमेंट स्कूल्स में एजुकेशन प्राप्त करने के बाद मैं एक गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में गया। अच्छा इंजीनियरिंग कॉलेज मानते हैं पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ चंडीगढ़ में। तो यहां पर अब मुझे पता लगा कि बहुत सारे तरह के करियर्स हो सकते हैं, वो करियर्स में क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तो ये क्लैरिटी तो नहीं थी कि करना क्या है, इंक्रीजिंगली ये पता लगना शुरू हुआ कि क्या नहीं करना। तो ये नहीं करना, ये नहीं करना करते करते अब मुझे लगा कि चलो अब कुछ नहीं करने की बात हो रही है, कैट की तैयारी कर सकते हैं। तो कैट की तैयारी करी, कैट में अच्छा परसेंटाइल भी आ गया, I am convert नहीं हुआ, लेकिन एक चंडीगढ़ में ही एक और सरकारी एक स्कूल है, कॉलेज है, एमबीए कॉलेज, वहां पर एडमिशन ले लिया, वहां से भी अच्छी जॉब लग गई। मीनवाइल अभी जब ये पूरी जब ये पढ़ाई चल रही है तो मुझे लग रहा है कि अच्छा स्कोर आया है, तो बच्चों को गाइड करते हैं। कुछ ऐसे दोस्त थे, दोस्त के भाई बहनों को पढ़ाना शुरू किया कि उनको मैथ से डर लगता था, कि मैथ से डर लगता था कि अरे कहते भैया मैथ में अच्छे नंबर हैं आपके, कुछ थोड़ा समझा दो। तो जब जानना शुरू किया, थोड़ा थोड़ा जो ग्रेजुअली लेवल बिल्ड करना शुरू किया, एक बात समझ आई कि बच्चों को इनिशियली जब शुरू में ही बॉम्बार्ड कर दिया जाता है, ऐसे जब बता दिया जाता है कि अरे ये देखो ये फॉर्मूला, ये देखो अरे भयंकर सी कोई चीज, तो बच्चे डर जाते हैं। अगर उनको बिल्कुल आराम से धीरे धीरे लेकर आए, लेवल रेज करें, उनको बताएं भी कि लेवल रेज भी करना है, तो साथ साथ बच्चे चलते हैं एंड अच्छे रिजल्ट्स रहे, बच्चे आईआईएम पहुंचे और खुशी हुई कि अरे पढ़ाए हुए बच्चे आईआईएम पहुंच गए, खुद तो मैं नहीं पहुंच पाया, वो पहुंच गए। तो उसके बाद एमबीए खत्म हुई, एक जॉब लग गई मेरी महिंद्रा एंड महिंद्रा में। मैंने वो जॉब ज्वाइन करी, अच्छी जॉब थी, सीईओ के साथ काम करना भी था एंड एक साल तक मैंने वहां जॉब करी, लेकिन बार बार याद आ रही थी अपने पढ़ाई के दिनों की।
बार बार याद आ रही थी अपने बचपन की एजुकेशन की, बार बार याद आ रही थी बुक्स की। तो मुझे लगा कि कुछ काम करना चाहिए, वापस चलते हैं कुछ पढ़ाई की दुनिया में, कुछ कोचिंग की दुनिया में। कोचिंग की दुनिया वापस आ गए। घर वालों ने रेजिस्ट किया कि अरे इतनी अच्छी जॉब छोड़कर कौन आता है, आप सीईओ के साथ काम कर रहे हैं और एटसेट्रा, आपने सीएफए वगैरह भी कर लिया, तो क्या फायदा है सब कुछ करने का, आप पढ़ाएंगे क्या बच्चों को, अब स्कूल टीचर बनने वाले हो क्या? तो मुझे लगा स्कूल टीचर बनने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो यहाँ पर कोचिंग इंडस्ट्री Bharat में अच्छी चल रही है, तो कोचिंग इंडस्ट्री में पैसा भी अच्छा मिलता है। तो वहां पर मैं आना शुरू हो गया कोचिंग इंडस्ट्री में, मैंने पढ़ाना शुरू किया, पैसा भी ठीक ठाक मिल रहा था। कैट के बच्चों को पढ़ा रहा था, उनके रैंक आ रहे थे, कोचिंग सेंटर्स और पैसा दे रहे थे। तो यहां पर एक ट्रांजिशन आता है सीसैट की इंट्रोडक्शन। UPSC ने सीसैट इंट्रोड्यूस किया। दोस्तों सीसैट होता है एप्टीट्यूड का एग्जाम, UPSC के एग्जाम कंडक्ट करता है, जिसमें आपको सिर्फ 67 मार्क्स लेने होते हैं। तब 67 नहीं लेने थे, तब मार्क्स ऐड हो रहे थे। तो अब यहां पर कैट के जितने कोचिंग सेंटर्स थे उनकी हुई चांदी। उन्होंने अपने टीचर्स को बोला कि चलिए सीसैट पढ़ाइए, तो मुझे सीसैट पढ़ाने का मौका मिल गया। सीसैट पढ़ाया, देखा UPSC के बच्चों का एप्टीट्यूड थोड़ा थोड़ा और डिफरेंटली अलाइंड है compared with students of CAT, तो उनको और बेसिक से लेकर आना था और जिंदगी में चैलेंज बढ़ गया। तो अब यहां पर शुरू होती है UPSC की जर्नी। मुझे UPSC के बच्चों के बारे में पता लगना शुरू हुआ। बचपन से ही एक सरकारी घर में जब आप पैदा होते हैं तो आपको बार बार रहता है कि officer बनना है, officer बनना है, एंड बनना ही है officer, तो why not become a top officer. तो टॉप officer बनने का एक सपना दिमाग में आना शुरू हो गया कि UPSC की तैयारी करते हैं। तो जिस कोचिंग सेंटर में मैं पढ़ा रहा था वहां के सर ने मुझे बोला कि आप भी देखिए देखिए एग्जाम एक बार देखिए कि एग्जाम में होता क्या है, ऐसे ही दे दीजिए, सीसैट के साथ क्लियर हो जाएगा। एंड इंसिडेंटली मैंने कुछ ही महीने पढ़ाई करी, 3-4 महीने की होगी मैक्सिमम, तो मेरा एग्जाम प्रीलिम्स क्रैक हो गया। वहां पर स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, बहुत बहुत टाइम से पढ़ रहे हैं एंड एग्जाम क्रैक नहीं हो रहा। मेरा सीसैट के बल पर ही एग्जाम क्रैक हो गया। 200 में से मेरे 192 मार्क्स तो सिर्फ सीसैट में ही थे, बाकी सिर्फ 40-50 मार्क्स ही और चाहिए थे जीएस में, वो आ गए एंड मेरा प्रीलिम्स क्रैक हो गया। उस साल मैंने मेंस लिखा, मेंस के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं था, कोशिश की पढ़ने की लेकिन नहीं क्रैक हुआ, मेंस क्रैक नहीं हुआ। तब मुझे लगा अरे इतना चैलेंजिंग कोई चीज आई। कैट में मैंने पढ़ाई करने की कोशिश करी, अच्छा परसेंटाइल आया। बचपन में इंजीनियरिंग की पढ़ाई की थी, स्कूल में भी अच्छा स्टूडेंट था, लेकिन अब ये UPSC नामक चीज क्या आ गई है, अरे मेंस क्रैक नहीं हुआ, बहुत शर्मिंदगी फील हो रही है। एंड उसके अगले साल 2013 में पहला इंटरव्यू कॉल आया एंड उस इंटरव्यू कॉल में जाकर मैं बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया, वहां पर मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया। लेकिन कुछ पता लगा कि अगर एक स्पेसिफिक तरह से तैयारी की जाए तो आप अच्छा कर सकते हैं। तो लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मुझे और समझ आई, वो है कोचिंग सेंटर्स कैसे काम करते हैं, उसके बारे में बात समझ आई। कोचिंग सेंटर्स दोस्तों बहुत ही एक एक्सपेंसिव, एक बहुत ही कॉस्टली जगहें हैं जहां पर यूजुअली गरीब लोग नहीं घुसते। गरीब लोग जब घुसेंगे ही नहीं तो officer कैसे बनेंगे, officer नहीं बनेंगे तो अपने लिए पॉलिसीज कैसे बनाएंगे। बहुत ही एक चैलेंजिंग चीज नजर आई मुझे। तो मुझे लगा चलिए करेंगे इस पे कुछ, कभी officer बनेंगे तो। तो लेकिन साल दर साल एग्जाम चलते रहे, अटेम्प्ट चलते रहे। एक UPSC का एग्जाम रहता है मैक्सिमम एपीएफसी का, तो APFC is provident fund commissioner. वहां पर मेरा वेट लिस्ट में नाम आया, UPSC ने बोला वेट कीजिए, फाइनल कन्वर्जन नहीं हुआ। एंड फिर 2016 में मेरे अटेम्प्ट्स खत्म हो गए। एंड अटेम्प्ट्स खत्म होते ही मैंने फुल फ्लेजेड कोचिंग में अपने आप को झोंक दिया। तो अगर आपने कभी UPSC में इंटरव्यू दिया होता है, कभी आप UPSC के द्वारा वेट लिस्ट किए गए होते हो, कोचिंग सेंटर्स अच्छा दाम देते हैं आपको एज अ टीचर, तो अच्छे पैसे मिल रहे थे और मैं पढ़ा रहा था। तभी दोस्तों एक ऐसी घटना घटी, मेरा पूरा करियर चेंज हो गया। अब 2017 में एक ऐसी घटना घटती है, याद है मैंने आपको टॉक के शुरू में बताया था, एक ऐसी घटना घटती है जो मेरे पूरे जीवन को बदल के रख देगी आने वाले। तो अब यहाँ पर एक फादर और एक सन का duo, they visit our coaching centre, और ये हमारे कोचिंग सेंटर में आते हैं और हम काउंसलिंग डेस्क पे बैठे थे और हम बच्चों को बता रहे हैं जहाँ पर कि आप ये वाला कोर्स ले लीजिए, आप ये वाला कोर्स ले लीजिए। तो वहाँ पर वो आके हम उनको कोर्स रिकमेंड करते हैं, उनके कोर्स की कीमत है डेढ़ लाख रुपया। दोस्तों डेढ़ लाख रुपया है, फादर कह रहे हैं कि मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, मैं किसान हूँ, मेरे पास इतना पैसा नहीं है। तो जो बेटा है वो अटक गया, नहीं भाई मुझे तो चाहिए चाहिए ये कोर्स, डेढ़ लाख रुपए कहीं से भी लाइए। एंड वहां पर बेटा रिकमेंड करता है अपने फादर को कि आप अपनी जमीन बेच दो। फादर कहते हैं कि नहीं मैं जमीन नहीं बेचूंगा। एंड दोनों में वहां पर टसल शुरू हो जाती है। काफी ही एक विचलित कर देने वाला माहौल। मैं सोशियोलॉजी पढ़ाता रहा हूँ कोचिंग सेंटर्स में एंड इक्वालिटी की बात करता रहा हूँ, इनइक्वालिटी की बात करता रहा हूँ, मेरे सामने ही उन सभी कॉन्सेप्ट्स की हत्या हो रही है। तो मुझे लगा दैट्स इट, दैट्स इट, और मैं इस पूरे सिस्टम का पार्ट नहीं बनूंगा, कुछ अलग करते हैं, कुछ अलग करते हैं। मैंने अपने दोस्तों को बताया, साथ में हमारे कॉलीग्स थे, उनको मैंने कुछ बात साझी करी, मुझे लगा कुछ अलग करते हैं। एंड दोस्तों वहां पर हमने शुरुआत करी एक ऐसी जर्नी की, नाम था जिसका sleepy classes. हमको लगा कि चलिए इतना गुस्सा है हम सब में, इतना गुस्सा है पूरे सिस्टम के खिलाफ, IAS officer नहीं बन पाए, एक काम करते हैं IAS ऑफिसर्स बनाने का काम शुरू करते हैं। कैसे करेंगे? तो एक sleepy classes पर हमने एक बड़ा प्रोजेक्ट उठाया, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट। आज इस बात को पांच साल बीत चुके हैं, आज भी कोई कोचिंग सेंटर, कोई भी इंसान ऐसा प्रोजेक्ट दोबारा रिपीट नहीं कर पाया। हमने पूरा का पूरा कंटेंट UPSC कोचिंग सेंटर्स में, जिसको पढ़ाने में डेढ़ साल दो साल लगते हैं, हमने पूरा का पूरा कंटेंट, मैं और एक हमारे साथ हमारे दोस्त और एक हमारे एक और दोस्त, तीनों ने हमें ज्वाइन किया, तो हमने पूरा का पूरा कंटेंट डालना शुरू कर दिया यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट। इंटरनेट भी बढ़िया चल रहा था, जियो ने पूरी दुनिया में तहलका मचाया हुआ था एंड josh talk चल रही थी, लोग जो मोटिवेटेड थे काम करने के लिए, हम भी मोटिवेट हो गए। और वहां पर मोटिवेशन के साथ साथ दोस्तों हमने इतना सारा कंटेंट दे दिया। मेंस का टाइम था, आप अगर समझते हैं UPSC के प्रोसेस को तो प्री के बाद आता है मेंस, मतलब कुछ मुट्ठी भर, कुछ ही चुनिंदा लोग ही मेंस लिखेंगे। वो चुनिंदा लोग मेंस जो लिख रहे थे, हमारा कंटेंट उन तक पहुंचा, एक एक करके व्यूअरशिप बढ़नी शुरू हो गई एंड एग्जाम में सवाल नजर आ गए। बच्चों को लगा अरे कंटेंट तो बहुत बढ़िया था आपका, तो अच्छा लगा सुनकर कि अच्छा कंटेंट था, पूरी की पूरी सोशियोलॉजी ऑप्शनल डाल दिया, इतने सारे जीएस के सवाल करा दिए, बच्चों को फायदा हुआ। तो अब यहाँ पर डिमांड आई कि मेंस खत्म हो रहा है, अगले साल के प्री की बात आ रही थी, बच्चे कह रहे थे आपने बहुत कंटेंट डाला हुआ है तो आप हमें प्री का भी कुछ समझा दीजिए।
अगर हो तो पॉसिबल कोई प्री का छोटा वाला कोर्स ले आइए, कोई टेस्ट सीरीज ले आइए, कोई क्रैश कोर्स बना दीजिए। हमें लगा अच्छा मौका है कि क्रैश कोर्स लेकर आते हैं, टेस्ट सीरीज लेकर आते हैं एंड नॉमिनल प्राइस करते हैं कि ताकि थोड़ा अपने भी सिस्टम चलता रहे। तो दोस्तों वहां पर हम पांच हजार रुपए की, जो कि अदरवाइज कोचिंग सेंटर में चालीस, पैंतालीस, पचास हजार के कोर्सेज थे उस वक्त, वो हमने पांच हजार में लॉन्च कर दिया एंड हमें था पचास लोग आ जाएंगे एंड विल बी हैप्पी। तो एक ही रात में जब हमने कोर्स लॉन्च किया, हमारे हमने एक दोस्त को ऐसे ही जो प्यार से बहला फुसला कर उससे वेबसाइट बनवा ली एंड उस वेबसाइट पे हमने कोर्स लॉन्च किया और रात को ही वो वेबसाइट क्रैश हो गई, क्योंकि एक रात में ही सौ से ज्यादा लोगों ने उस पर एक साथ क्लिक किया एंड वो पूरा का पूरा सिस्टम क्रम्बल्ड। हमें भी समझ नहीं आ रहा था कि बच्चों को आखिर हमें ऐसा दिख क्या रहा है। मोस्ट लाइकली शायद उनको जो दिख रहा था वो था कनेक्ट, कि हम कनेक्ट कर पा रहे थे, सरल भाषा में पढ़ाते थे, easy language to comprehend and मुश्किल कॉन्सेप्ट थे आम जिंदगी के साथ जब जोड़ दिए जाते थे बेहतर थे समझने में। तो इसी कारण हमने अपनी वेबसाइट को रीलॉन्च किया, बच्चों से हमने माफ़ी मांगी कि सॉरी हमारी वेबसाइट क्रैश कर गई। कोई कह रहा है कि प्लीज़ मुझे तो पक्का ही पक्का सीट चाहिए, मैं इस परिवार से आता हूँ। कोई कह रहा है कि मैं बहुत गरीब एक किसी कस्बे से आता हूँ, मुझे आपकी सीट पक्का चाहिए। तो हमने कोर्स रीलॉन्च किया एंड कोर्स रीलॉन्च करके हमने अपने पहले ही बैच में हमने हज़ार बच्चों के आसपास बच्चों को पढ़ा दिया एंड प्रीलिम्स पढ़ा दिया। अब बारी थी जो मेंस में जिनको पढ़ाया था उनके रिजल्ट के आने की बारी थी, बच्चे सिलेक्ट हुए एंड दोस्तों आने वाले साल में आने वाले साल में हमें बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिला। तो 2018 में जो हमने बच्चों को प्रीलिम्स के क्रैश कोर्स में पढ़ाया, बच्चों ने प्रीलिम्स फर्स्ट टाइम क्रैक किया। ऐसे बच्चों के ईमेल्स आए कि तीन अटेम्प्ट्स बीत गए थे, चार अटेम्प्ट्स बीत गए थे, प्री क्रैक नहीं हो रहा था, पहली बार प्री क्रैक हुआ। उन्होंने कहा कि अब पेड मॉड्यूल लेकर आइए, कोई टेस्ट सीरीज लेकर आइए एंड प्लीज टेस्ट सीरीज के थ्रू हमें बताइए, फीडबैक देकर कि हम बेहतर क्या कर सकते हैं। तो हमने एक मेंस की पहली टेस्ट सीरीज लॉन्च करी, अगेन कोचिंग सेंटर से वन टेंथ प्राइस पर लॉन्च करी। हमें खुद से इवैल्यूएट करना पड़ता था, इवैल्यूएट करते थे, बच्चों को फीडबैक देते थे, इनोवेटिव तरीके लेके आते थे कि चलो एक वीडियो रिकॉर्ड करके भेज देते हैं इन्हें कि आप में ये कमी है, ये अच्छा करते हैं आप, और बेहतर कर सकते हैं। तो बच्चों का वहां पर भी और भी बढ़िया रिजल्ट रहा। एंड वहां पर सबसे बढ़िया जो इस पूरे आउटकम का प्रोसेस का एक रिजल्ट रहा 2018 में दोस्तों, एक लड़की का हमें ईमेल आया कि सर आपके पढ़ाए स्टूडेंट हैं हम एंड आपके पढ़ाई के कारण आज हम IAS officer बन गए। वो रैंक था पाँच, रैंक फाइव हासिल किया हमारे पहले ही बैच में स्टूडेंट ने, नाम था उनका सृष्टि देशमुख। उन्होंने अपना एक सेपरेट चैनल बनाकर भी बताया कि कैसे उन्होंने sleepy classes से मदद ली। हम बहुत ही ज्यादा ओवरवेल्म थे and we just did not know how to react. Srishti के रैंक से हमें बहुत क्रेडिबिलिटी मिली, बहुत नाम मिला, एनरोलमेंट्स भी बढ़ गई हमारे आने वाले कोर्सेज में। लो कॉस्ट कोर्सेज थे, लड़कियां स्पेसिफिकली ज़्यादा चूज कर रही थी इसको क्योंकि पेरेंट्स के कंसर्न्स रहते हैं, हम बाहर बच्चों को नहीं भेज सकते। कई बार कंसर्न ऐसा भी रहता है कि हम बहुत पैसा भी नहीं कर सकते। हमारा जो कोर्स था घर पर अवेलेबल था, हमारा कोर्स बहुत हॉलिस्टिक था, टॉपर्स द्वारा रिकमेंड किया जा रहा था, वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड हो रहा था। तो दोस्तों लेकिन इसी साल एक बहुत ही स्पेशल स्टोरी हमारे साथ और हुई।
दोस्तों, एक हमें फोन आता है जब इंटरव्यूज की लिस्ट आती है, इंटरव्यूज किस किस का होगा, उसमें एक ऐसे स्टूडेंट का फोन आता है, वो कहते हैं कि मैंने आपका कंटेंट पढ़ा है, मैंने 12 साल बाद पढ़ाई रिज्यूम की है और मुझे अब इंटरव्यू में मदद कीजिए। तो दोस्तों, वो नाम था रुपेश कुमार का। रुपेश विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट हैं, अमृतसर से आते हैं और उन्होंने कहा कि वो इंटरव्यू की तैयारी भी sleepy classes के साथ ही करना चाहते हैं। तो दोस्तों, रुपेश कुमार की कहानी बहुत खास कहानी क्यों है? क्योंकि एक ऐसे परिवार से आते हैं जो थोड़ा फाइनेंशियली इतना साउंड नहीं था। फादर को उन्होंने जल्दी खो दिया एंड इन बिटवीन बहुत सी जॉब्स करनी पड़ी फैमिली को चलाने के लिए, इन बिटवीन उनकी आंखें भी जाती रही। तो यहां पर 12 साल बाद रुपेश के सामने यूट्यूब पर एक ऐसा लिंक आता है जिसमें पॉलिटिकल साइंस पढ़ाई जा रही है फ्री ऑफ कॉस्ट, जीएस पढ़ाया जा रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, क्लासेस में जा नहीं सकते, नोट्स कैसे बनाएंगे एंड चैलेंज रहेगा, तो घर बैठकर यूट्यूब पर पढ़ाई कर रहे हैं, टॉप नॉच क्वालिटी कंटेंट मिल रहा है। तो रुपेश ने हमारे साथ इंटरव्यू की तैयारी भी करी एंड उस साल रुपेश ने एग्जाम क्वालिफाई किया। अभी वो चंडीगढ़ में IAS officer के तरह साउथ चंडीगढ़ के एसडीएम है। तो ये कहानी हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है। ये कहानी हमारे आसपास वाले जितने भी हमारे एम्प्लॉयज़, हमारे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं, स्टेक होल्डर्स, सबको बहुत मोटिवेट करती है। हमें इस जर्नी को कंटिन्यू करते हुए हमने पिछले पाँच साल में सिंगल डिजिट रैंक्स देने शुरू कर दिए हैं across the exams of UPSC and even state PSCs। तो दोस्तों, इस पूरे सफर में एक सपना भी है इन स्लीपी आंखों में। दोस्तों, वो सपना ये है कि जहां कहीं भी कोई ऐसा स्टूडेंट हो जो शायद क्लासेस तक नहीं पहुंच सकता, जो शायद इतने पैसे नहीं है जेब में कि क्लासेस में जाऊं और एक डेढ़ लाख रुपए खर्चूं, वहां तक sleepy classes पहुंचे। तो दोस्तों, पिछले पांच सालों में हमने सौ से ज्यादा रैंक्स दिए एंड इस पूरी जर्नी में एक बात समझ आई, सीके प्रहलाद की कहानी आज समझ आई। दोस्तों, सीके प्रहलाद एक प्रोफेसर थे, लेकिन बात बहुत सरल कर गए। वो कह रहे हैं कि फॉर्चून पिरामिड के टॉप पर नहीं छुपा दोस्तों, fortune is at the bottom of the pyramid. दोस्तों, वो कह रहे हैं कि अगर आपके पास कोई ऐसा आइडिया है जो मासेस को केटर कर सकता है, जैसे मान लीजिए कि अगर आप 10 पैसे पर लीटर के हिसाब से पानी को अगर प्योर कर पाएं, कितने सारे लोगों को अच्छा स्वच्छ पानी मिलेगा एंड आपको पैसे की कोई कमी नहीं होगी। तो दोस्तों, ऐसे ही आइडियाज पर fortune at the bottom of the pyramid पर काम करते रहेंगे, बच्चों को टॉप क्वालिटी एजुकेशन देते रहेंगे एंड जैसा कबीर कहते हैं, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु भी भूखा ना जाए।
अगर आप भी इस वीडियो के एंड तक आ गए हैं तो मेरी तरह आप भी इंस्पायर ज़रूर हुए होंगे। दोस्तों, आपको पता है हम सब बड़े सपने देखते हैं, लेकिन हम में से कुछ ही लोग हैं जो अपने सपने को पूरा कर पाते हैं। और आपने कभी नोटिस किया है जो भी लोग अपने गोल को अचीव कर पाते हैं उनमें एक कॉमन स्किल होती है, वो क्या है? अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स और इंग्लिश बोलने की स्किल। और अब हम भी इस स्किल को मास्टर कर सकते हैं जोश स्किल्स ऐप के साथ। यहाँ पे हमें daily vocabulary, grammar, reading, writing practice के साथ साथ अपने ही जैसे लाखों स्टूडेंट के साथ इंग्लिश में बात करने का भी मौका मिलता है। इससे हम अपनी इंग्लिश की फ्लुएंसी जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए आज ही अपने सपने की ओर पहला कदम लेते हैं Bharat के number one spoken English learning app Josh skills के साथ।